दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारे पास है एरो की फेशन एक्स प्रो गाड़ी है और इसमें इस टाइप का एंजिन है और दोस्तों इसमें एक प्रोब्लम है कि टाइमिंग चेन बहुत ही आवाज कर रही है और आपको मैं इसकी लूज दिखाई भी दे रही होगी तो भी मै देख सकते हो कि टाइमिंग चेन कितना लूजे देख सकते हो और मैं आपको स्टार्ट करके इसका आवाज भी सुना देता हूँ अज दोस्तों इसमें से वाइल इतना निकला है और अब यह मैं इसका टाइमिंग रिपलेस कर गे तो सबसे में ने पहले एक खोल के इसका देख लिया कि टाइमिंग चेन बहुत लूज है तो इसको खोला है अभी और इधर से एक रोलर रहता है तो यह खोलेंगे और इसके सारे बोल्ट खोलेंगे यह भी कवर खोलना पड़ेगा तो मैं सारा चित को अभी खोलके ले लेता हूं और बाद में दिखाता और इसमें एक पीन आती है जो यह रही लगती है तो इसमें देख सकते हो आप कि जो छोटा रोलर रहता है वो कितना इधर आ चुका है और गिस के आया है पुरा हम इसको खोलके इसको चेक करेंगे परती सही रहेगा तो ही हम टाइमिंग चैन इसा ही डालेगे वरना इसको 25 इसको देख सकते हों कि अबने जोट़िया और इस दोनों रोलरे अब देख सकते हों कि और दोस्तों ये वी रोलर खत्म हैं जो इधर लगा हुआ та और दोस्तों वर में यूद यूद लगता है इस सिलिंडर में प्रॉब के वाग्त कट चुका है और कड़न भी हो चुके हैं इसको रिप्लस करगे तो एच्छा रहें और इधर का तो पत्टी भी मृत देख सकते एक हैं और इसके साथ साथ इज पत्टीप भी क्या आलत हो गया तो हम् consist caring माजश्ट तो अभी हमने इसका काम स्टार्ट करते हैं तो पहले इसको लेके आते हैं और हमने दुस्तों इसका टाइमिंग चैन सेट लिया था पूरा जेनियन देख सकते हो आप इसका पार्ट नमबर ए है और इसकी MRPA 430 और हमने तोड़ दिया है क्योंकि आपको भी दिखाना है तो हम इसके दिखाते हैं तो आप यह बीच वाला रोलर है और दोस्तों जो कड़ चुका है वह वाला रोलर है और इसके सामने जो दुसरा रोलर रिदर आता है वह वाला रोलर है और इसका टायमिंग चन है और उपर का सपोकेट है और इसके साथ दोस्तों एखान बीच आता है और एक पंकOW का रब्बर है और दोस्तों इसमें क्या है कि spring नहीं दिया था जो इसके निचे spring लगता है तो आपको अलद रशे पर्चस करना पड़ेगा और जो एक पट्टी भी तूट चुकी है गिस चुकी उसको भी हम दूसरा डालेगी तो हम इसको बाजर से लेके आते हैं अभी कि तो हम इसका फिटिंग स्टार्ट करेंगे बाद में दूस्तों तो हम इसको लेके आते हैं तो दोस्तों में नया टाइमिंग चैन और टाइमिंग चक्कर डाल दिया है तो इसका टाइमिंग में आपको दिखा देता हूँ कि यह जो कॉटर पिन बना हुआ है मेंगेट का उसको इसके सामने रखने का है जो अपना एड और शिलिंडर है, उसके सामने और उदर से आप ऐसे पता नं करओ तो उदर से देखने करए पिस्टन पुरा टॉप पे होना चाहिए और मेगनेट लगा के, कौफर लगा के भी आप इसका टाइमिंग ले सकते हो तो मेगनेट में टि बना होता है और कवर में ये कोल दिया होता है या कोई मार्किंग पया होता है तो इधर आपको मैं मार्किंग भी दिखा देता हो कि ये जो थोड़ा उब्रा हुआ इसा है तो ये अपना मार्किंग है टॉप का और इक कोटल पीसी आप इसको ले सकते हो या मेगनेट लगा कि भी इसका टी मेच करके ले सकते हो तो और उपर में जो अपना ये चक्कर है इसमें दो इस तरीके का पॉइंट बना हुआ है माइनस जिसा तो आपने सामने इसके सामने रखने के जो इधर खाच बनी हुई है दूनों साइटे तो दूस्तों हमने अभी टाइमिंग ले लिया है आप देख सकते हो कि एक इधर पॉइंट रखा है इसके सामने और दूसरा पॉइंट इदर है और जो एपर वाला हिस्सा उपर की साइड रहेगा और इधर बारा नंबर का बोल्ट टाइट होगा तो हम इसको एसे ही टाइट करके ले लेते हैं और एक रोलर इदल डाढने का है जो हमारे पास बढ़ा रोल है तो एक उपर डालने का है वाल अप देख सकते हो कि यह कितना स्मूध है इसे दबना चाहिए दोस्तों हाड हे तो नहीं चले गया यह आवाज मारेगा फिर तो यह कंप्लीट है तो इसको हम तो वी मैं इसको लगा पैलता हुए इसको लगाना के है ऑप यह वाना जाई हुए को आब सिर्ण में जबढ़ मेना की अप हथे आए तो इसको लोगा कर लेता ईया है कि ही कहने यह स्परिंग भी नाय डाल दीए है निचे से चौदा नमर का बोडल लगा दिया है तो मैं इसको भी कम्प्रिट फिटिंग कर देता हूं मेगनेट और को इसके बाद में आपको आवाज चुना तो इसका तो दोस्तों ने सारा चीज फिट कर लिया है और वी डाल दिया है और हमने भी पेट्रोल भी डाला है इधर तो भी वाइप तो हम इसको स्टार्ट करके देखते हैं तो अभी आप देख सकते हो कि इसका आवाज कि इतना स्मूठ हो गया है आज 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 देख सकते हो कि जो खरकरार की बहुत आवाज कर रहा था मानों की पूरा एंजिन चला गया होगा इसा आवाज कर रहा था तो सारा आवाज बंद हो चुका है और हमने इसका टेप भी शेट किया है और गाड़ी अभी मखन जैसी हो गए और टंकी वगएरा फिट करके वस करके कल दे देंगे क्योंकि अभी नाइट बहुत हो चुकी है और दोस्तों इसके साथ साथ हमने एक पूरा पैनल भी पीछे का अच्छे से फिट किया है और आगे का पैनल भी फिट किया है और एक इदर से नक्का टोट गया था तो हमने जुगाड लगा के अभी इसका किया है सेटिंग तो इदर से आप देख सकते हो कि एक बोल्ट भी हमने लगाए और आप किसी भी वाइजर को या आप पैनल को ऐसे फिट कर सकते हो तो मैं इसके उपर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि एक पॉइंट टू रिजा है तो आपको कम खर्चे में आप बिल्कुल नए जैसा कर सको और दोस्तों इसमें एक दिक्कत आएगी कि बाहर से एक बोल्टे से दिखेगा और हमने एक मेस्ट्रो गाड़ी में भी एसा जुगार लगा है तो मैं एक वीडियो बनाऊंगा इसके उपर तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो दोस्तों ठैंक्यू धन्यवाद ओंड़ा है तो